बारत और न्यूजिलेंड के बीच खेले गए दूसरे T20i मुकाबले में टीम इंडिया ने किभी टीम को 65 रन से माद दे कर तीन मैचों की सिरीज में एक शुन्य से बड़त बना ली है इस मैच में बारत टीम के धाकड बनले बाज सूरे कुमार यादब ने 51 गेंडों पर नाबाद 111 रन ठोक कर न्यूजिलेंड के गेंडबाजों की बखिया उदेड दी लेकिन बॉलिवुड की एक खूपसूरत अदाकारा टीम इंडिया के स्टार बनले बाज श्रेयस आयर की तरफ आकर्शित हो गई है दरसल श्रेयस आयर मैच में कोई खास कमाल नहीं कर सके टीम इंडिया की बल्ले बाजी के 13 वे ओवर में लॉकी फर्गसन की गेंद पर आयर सिंगल चुराना चाते थे लेकिन उनका पैर विकेट से टकडा गया जिसके बाद अमपार ने उन्हें हिट विकेट आउट दे दिया और वह सिर्फ 13 रन बना कर पेवेलियन लोट गए आयर की स्पारी को लेकर बॉल्लवूर्ड अदाकारा और मॉडल अश्वनी अहीर ने अपनी प्रतिक्रिया दी है अश्वनी ने अपने ओफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर आयर को टेक करते हुए एक स्टोरी साजा की जिसमें उन्होंने इस 27 पर्षिय भारतिय खलाडी को एक कॉफी डेट का ओफर दिया है अश्वनी अहीर की यह स्टोरी शोशल मीडिया पर वाइरल हो गई है अश्वनी ने इंस्टापर स्टोरी पर अपनी तस्वीर शेयर करते हुए कैप्चन में लिखा श्रेयस अगर मैस से पहले मेरे साथ कॉफी पी लेता तो वो भी स्काई के जैसा मैच में सेंचुरी मारता बता दे अश्वनी 23 साल की है और पूरे की रहने वाली है और जल्ल ही वे अपनी पहले फिल्म इजट प्यार के साथ अपना डेब्यू करेंगी वहीव है 2021 में एक्सपोज पंजाब सौंग में भी दिख चुकी है अश्वनी अक्सर अपनी होट तस्वीरे सोशल मीडिया पर पोस्ट करती रहती है इंस्टाग्राम पर इस खूपसूरत अदाकारा के 2,14,000 फॉलोवर्स हैं आपको बता दें कि आईयर ने फिलाल अश्वनी की कॉफी डेट को लेकर कोई रिपलाई नहीं दिया है लेकिन सोशल मीडिया पर लोग जम कर मजे लूट रहे हैं दोस्तो अईयर के साथ जुड़े इस बॉलिवूड कनेक्शन को लेकर आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं ख़बर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिलकुल भी ना भूलें और क्रकेट से जुड़ी तमाम घबरे लगातार प्राप करने के लिए क्रिक टुड़े टीवी को अभी सब्सक्राइब करें फिलाल के लिए धन्यवाद